आज मैं एक लड़की को कुछ खतरना गुंडों से बचाने वाल हूँ और उनको मार मार करूँ उनकी नानी याद दोला दूँगा ओल्राइड गाइस वेलकम बाक टू दे न्यू वीडियो ओल्राइड गाइस यहाँ पर सामनी के तोड़ा बहुत ही ज्यादा खतरना गुंडे हैं और मेरे को लग रहा है यह खतरना गुंडे शायद से इस लड़की को बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं ओल्राइट ये लड़की बहुत ज़्यादा डरी वही लग रही है और एक गुंड़ा तो देखो गाईज कितना ज़्यादा उसे परेशन कर रहे है और गाईज वो सोच रहे है कि इस लड़की के साथ में कुछ तो गलत हरकते करूँ और ये देखो गाईज ये बहुत ज़्य गुंड़े और इनकी हड़िया तो देखो गाईज कितनी ज़्यादा मसबूती और ये लड़की बहुत ज़्यादा डरी वही लग रही है और गाईज इसको तो मेरे कोई बचा नहीं पड़ेगा और राइट गाईज यहाँ पर मेरे को आगी के साइड आना पड़ेगा और इसको बचा नहीं पड़ेगा और राइट कौन है वहाँ पर छोड़ दा उस लड़की को मैं आ गया हूँ हिम्मत है तो मेरे से फाइट करके बताओ अरे अरे ये गुंड़े तो मेरे कोई मारने आ रहे अरे दो दो गुंड़े एक सत आ रहे तो में तो यहाँ पर भाग और मेरे से बहुत जदक कम है और राइट यह आपर ये तो गुंड़ा मर चुका है अभी एक गुंड़ा बचा है दे इसको दे इसको अठेक करके ये अपर मैंने मार दिया पर एक तगड़ा वाला गुंड़ा और एक बचा है रिशाहिद से इसके हांट में एक बेस्बॉल बैट है तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है अरे मेरे पास तो भाई सब कौन से भी वेपन नहीं है अब भी मेरे साथ यह फाइट करने के लिए आएगा और यह बहुत ज़्यादा कदरना के तो मेरे को तो इसको मारना पड़ेगा अरे लड़की को परेशन करता है हम्मत है डिए तो मेरे से बात करके दिए हैं चल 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 अरे मिरे पास अभी स्टैमीन kır हैं तो मेरे मेरे को स्टैमीन कर ने फृदे खरने वहां में यह पर मर जाओंगा यह और यह मेरे से पीछे से वार करते हैं कायर पीछे से वार करते हैं हिम्मत है तो सामने से वार करके दीगा चल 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 निकल निकल पहली फुरसद में निकल यहाँ पर हिंदुस्तान को तेरी कोई भी जरुएत ने चल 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 तुम जैसो की लोगों की वज़े से यहाँ पर लड़की पर निकोलो मेरे को अपने यहापर थोड़ा बहुत ज़्यादा पावरफुल है पिछले वाले बंदे थोड़े बहुत कम पावरफुल थे लेकिन गाइज इसके पास जो बेस्ट बाल बैट है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है और राइट अभी इसकी हेल्थ थोड़ी बहुत ही बची है तो फटफट इसको मेरे को मारना पड़ेगा राइट यहापर अभी मेरा फिर एक बार स्टैमिनर खतम हो जाए एक बार मेरा स्टैमिनर रिकोर्ड हो जाएगा ना तो उसके बाद इसको मैं दिखा दूँगा कि क्या चीज हूँ मैं और राइट गाइज इसको भी यापर मैंने मार दिया और राइट गाइज यहाँ है कि तुम एक प्रोफेशनल फाइटर हो नहीं यहाँ पर मैं कुछ प्रोफेशनल फाइटर अगिरे तो नहीं हुँ लेकिन गाइज मैं एक प्रोफेशनल बॉक्सर बनना चाहूंगा यह लड़के तो हमसे बह सी सेलेक्ट करेंगे क्यूंकि हम तो अभी बेसिक लेवल में खेलने वाले और राइड गाइज यहापर में बॉक्सिंग की प्रैक्टिस करने के लिए आ चुको और सबसे पहले यहापर मेरे को थोड़ी बहुत एकसरसेज उगरा करनी पड़ेंगी क्यूंकि हड्यों क्यों मस बॉक्सिंग करते मतलब हम तो अभी यहापर नूब है तो हम तो यहापर बिल्कुल बॉक्सिंग नहीं कर सकते हमे भी यहापर प्रो होने के लिए सबसे पहले ट्रेनिंग वगरा करनी पड़ेगी यहापर सामनी की तरफ कुछ तो एक पंचिंग बैक्स है तो फटवर यहाँ पर पंचिंग बैक की प्रैक्टिस तो बहुत ज़दा हो चुकि और सामनी की तरब यहाँ पर कुछ तो एक कार्पेट है तो थोड़ा बहुत गाईज यहाँ पर मैं अपना पुश अप्स वगरे लगा लेता हूँ यहाँ पर कुछ तो एक पुलप्स वगर है तो थोड़े बहुत गाईज यहाँ पर मैं पुलप्स वगरा भी मार लेता हूँ और यहाँ पर मैं बहुत अच्छी तरह से push-ups लगा रहा हूँ और यहाँ पर मेरी strength और speed बहुत ज़दा कम है तो guys मैं सीधा आपको मेरी strength और speed increase करके मिलता हूँ और यहाँ पर मैंने training complete कर लिए और guys अभी time है यहाँ पर boxing ring में जाने का तो सामने के दर अभी यहाँ पर मैंने को बहुत सारे boxing ring दिखाई दे रहे है तो यहाँ पर मैं बीच वाले boxing ring में जाऊंगा और राइट guys यहाँ पर हमारी match start होने वाली है और मेरी strength और speed बहुत ज़दा है और सामने वाला player भी बहुत ज़दा तगड़ा लग रहा है और राइट यह player तो बहुत ज़दा खतरनाक भी लग रहा है और वैसा अभी यह कौन से कपड़े पहन कर आए यह मेरे को समझ में नहीं आ रहा मतलब यहाँ पर boxing करने के लिए लोग कैसे कपड़े पहन कर आते और राइट यहाँ पर यह देखो बहुत ज़दा खतरनाक defend और करने की कोशिश कर रहे और मेरी यह बहुत ज़दा खतरनाक जारी और राइट और यहाँ पर मैं कैसे अपने को सरवाई करूँ और गाइज इसने तो मेरे को बहुत ज़दा तगड़ी तरक से पटकने की कोशिश कर रहे और गाइज मैं थोड़ी देर में यहाँ पर धेर होने वाला हो ऐसे मुझे लग रहे और यहाँ पर मेरे को defend करकर खेलना चाहिए और मेरे को तो इसको बच कर रहे न चाहिए और गाइज यहाँ पर मैं round 1 तो हार चुक हूँ अब यहाँ पर round 2 में आने का और यहाँ पर मैं round 2 में आने के लिए सबसे पहले इसको कैसे मारू और राइज सबसे पहले इसको मारने के लिए मेरे को अपना हाथ की इस्तमाल करना पड़ेगा और राइट यह बहुत ज़दा डिफेंटिव करने की कोशिश कर रहे हैं और मैं आपना यहाँ पर बहुत खतरनाक तरीके से डिफेंट कर रहा हूँ और गाइस यह भी यहाँ पर बहुत ज़दा खतरनाक तरीके से डिफेंट कर रहे हैं दोनों यहाँ पर डिफेंड करने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पर कोई भी आग्रेसिव नहीं हो रहे है और यहाँ पर मेरे को थोड़ा बहुत मुविन करना पड़ेगा और वाईसा भी यहाँ पर इसकी हेल्थ बॉइक देखों में कितनी ज्यादा कम कर रहा हूं और फि में तो मैं ही जीतूंगा पिछली दो बार गाईस यहाँ पर इसने मुझे बहुत ज़्यादा खतरनाक तरिके से मारने के कोशिश कही और गाईस इसकी लेवल बहुत ज़्यादा लग रहे हैं मुझे क्यूंकि यह मेरे को एक दो पइंस दे रहा है ना तो गाईस मेरी बहु कितने खतरना के कोशिश करें और सामनी के तरफ यहाँ पर मेरे को भी अपना एक मैच खेलना है लेकिन यहाँ पर एक भी रिंग खाली नहीं तो मैं जाओ तो जाओ कहाँ पर यहाँ पर सामनी की तरफ देखते कुछ रिंग खाली होगी तो यहाँ पर मैच करते नहीं नहीं यहाँ पर भी सारी के सारी rings एंगेज हैं इनका मैच यहाँ पर थोड़ी देर देख लेते हैं यह देको बंद कितने ज्यादा खतरनाक तरिके से लड़ रहे हैं और राइट इसकी हेल्थ तो देको बहुत ज्यादा खतरनाक जा रही मतलब गाईज यहाँ पर मैं पिछली बार कित सुआ है यहाँ